या फिर भारत की राजनीति एक ऐसे मुहाने पर खड़ी है जिसमें उत्तर प्रदेश के चुनाव परिणाम या तो भारत की समूची राजनीति को बदल डालेंगे या फिर भारत की राजनीति के उस उथलेपन को दफन कर देंगे जो कि मंडल के जरिए निकली थी। सरल शब्दों में कहें तो अखिलेश यादव के लिए, मायावती के लिए और उत्तर प्रदेश के तमाम छोटे-छोटे राजनीतिक दलों के लिए हो सकता है 2022 का चुनाव आखिरी चुनाव हो। यह भी हो सकता है कि भारत के भीतर में 2014 के बाद से Narendra Modi ने जिस मोटी लकीर को खींचना शुरू किया और इसका एहसास कराया कि हम आपको तमाम सहूलियत देंगे, हम आपकी जरूरतों को पूरा करेंगे, चाहे वो जातीय आधार पर हो, चाहे वो धर्म के आधार पर हो, सिर्फ आप हमारे साथ जुड़ते चले जाइए, हो सकता है यह भी राजनीति दफन हो जाए। उत्तर प्रदेश का मतलब सिर्फ यह नहीं है कि लखनऊ का रास्ता दिल्ली तक पहुंचा देता है। उत्तर प्रदेश का मतलब यह भी है कि एक ऐसा राज्य जिसमें 40% वोटरों का कोई नेता नहीं है। इन 40% वोटर लगातार इस पार्टी से उस पार्टी में घूमते रहते हैं और हर पॉलिटिकल पार्टी चाहती है कि ये 40% वोटर उनके साथ खड़ा हो जाए, और अगर खड़ा नहीं हो सकता है तो किसी एक हिस्से को वह इस तरीके से हाशिए पर ढकेल देती है जिसके बाद उसके विपक्ष में खड़ा हुआ सारे वोटर एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ आकर खड़ा हो जाए और उसे सत्ता मिल जाए। इस राजनीति के दफन होने की स्थिति क्या 2022 में आ चुकी है? यह पहेलियां नहीं है, समझने की कोशिश आज सरल शब्दों में कीजिए। 19% मुसलमान उत्तर प्रदेश में है, 11% ब्राह्मण उत्तर प्रदेश में है, दोनों को मिलाइएगा तो 40%, लेकिन इन दोनों समुदाय की अगुवाई करने वाली कोई पॉलिटिकल पार्टी उत्तर प्रदेश में नहीं है। ब्राह्मणों को लगता है कि 2007 में वो मायावती के साथ थे तो मायावती सत्ता में आ गई। 2012 में अखिलेश यादव को लगता रहा ब्राह्मण साथ आ गए तो वो सत्ता में आ गए। और 2017 में अपने तौर पर बीजेपी ने भी महसूस किया 80% ब्राह्मण हमारे साथ थे, हम सत्ता में आ गए। 2017 में मुसलमानों ने महसूस किया एक भी मुसलमान बीजेपी के साथ चाहे ना हो, लेकिन दूसरी तरफ समूचा विरोध उनके साथ जाकर जमा हो गया और बीजेपी सत्ता में आ गई। लेकिन फिर लौटिए उसके अतीत में मंडल की राजनीति के सिरे को पकड़ते हुए 2007 में मायावती को लगा मुसलमान उनके साथ हैं, 2012 में अखिलेश यादव को लगा मुसलमान उनके साथ हैं। सवाल यह है कि 2007, 2012, 2017 और अब 2022 सामने खड़ा है, तो क्या वाकई 2022 की स्थिति 2007, 12, 17 की परिस्थितियों को आगे ले जाएगी, या इस पूरे कालखंड में उत्तर प्रदेश की राजनीति में जिस तरीके से जो जो राजनीतिक दल खत्म हुए और उनको खत्म करने का जिम्मा सिर्फ बीजेपी कांग्रेस भर का नहीं रहा, उसको खत्म करने का जिम्मा वहां के छत्रपों का भी रहा, क्या वो सियासत अब ऐसे मुहाने पर पहुंच गई है जहां छत्रपों पर खतरा मंडरा रहा है?
यह सवाल इसलिए क्योंकि वोट बैंक की सियासत को समझें अगर, तो फिर अखिलेश यादव के वोट बैंक में कोई सेंध लगा नहीं सकता है। यह यादवों का वोट बैंक है। मायावती के वोट बैंक में कोई सेंध लगा नहीं सकता है, यह जाटवों का वोट बैंक है। लेकिन जितने यादव हैं उससे ज्यादा ब्राह्मण उत्तर प्रदेश में हैं जिनका कोई नेता नहीं है। दूसरी तरफ जितने जाटव हैं उससे ज्यादा मुसलमान वहां पर मौजूद हैं, उनका कोई नेता नहीं है। यह कौन सा समीकरण है और किस सियासत की दिशा में उत्तर प्रदेश बढ़ रहा है? क्या वाकई मंडल की राजनीति 2022 में चलेगी? क्या वाकई मंडल की सियासत साधने वाले नेता जब ओबीसी का जिक्र करेंगे तो क्या ओबीसी एक साथ अखिलेश यादव के साथ खड़ा होगा? क्या वाकई दलितों के हक का सवाल कल तक मायावती उठाती थी, आज चंद्रशेखर भी आ गए, वो हक का सवाल उठाएंगे और उनके साथ दलित खड़ा हो जाएगा, या सिर्फ एक दलितों में से भी एक सिर्फ जाटव खड़ा होगा? ये सारे सवाल हैं और इन सवालों के अक्स तले हमें लगता है कुछ फैक्ट्स आज आपको जानने चाहिए। उसके आधार पर हम आपके सामने विश्लेषण रखेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश में 9% यादव हैं तो 11% ब्राह्मण हैं, और जो नॉन यादव ओबीसी है उसकी संख्या 12% है। इसमें जाट भी आता है, इसमें कुर्मी भी आता है, इसमें कोयरी भी आता है और बाकी भी आते हैं। लेकिन इनको अपने साथ लाने के लिए कौन राजनीति सबसे तीखे तरीके से कर रहा है? यह वह कर रहे हैं जो कि अपर कास्ट के साथ कल तक खड़े नजर आते थे, वो आरएसएस। आरएसएस ने नए तरीके से मान लिया है कि एक बार विवेकानंद को हर कोई पढ़ना शुरू कर दे। विवेकानंद जी ने कहा था शूद्रों का राज होगा, और आज की तारीख में उत्तर प्रदेश की सियासत को साधते हुए और इस देश की राजनीति में ओबीसी के प्रभाव को देखते हुए अब आरएसएस भी कहने लगी है शूद्रों का राज होगा, ब्राह्मण तो सिर्फ पाठ पढ़ाएगा, ब्राह्मण सिर्फ पीछे से बतलाएगा और भी ऊंची जातियां जो है उनका योगदान भारत की राजनीति में राज करने वाला नहीं है। अब यह बात आरएसएस जब कहने लगी है तो क्या भारत की सामाजिक सांस्कृतिक संगठन के भीतर राजनीतिक सत्ता का कुछ ऐसा प्रभाव आ गया है जो ये मानकर चल रही है कि उसकी मौजूदगी तो तभी तक रहेगी जब उसके अपने प्रचारक की सत्ता रहेगी, और प्रचारक की सत्ता के लिए अगर जिक्र करना पड़े विवेकानंद और जिक्र करना पड़े ओबीसी का तो क्या फर्क पड़ता है? देश तो यही है। और इस देश के भीतर की परिस्थिति में जब अखिलेश यादव भी इस बात का जिक्र करें कि अब जातियों के आधार पर ही इस देश की जनगणना भी होनी चाहिए और जातियों की जनगणना के अधिकार, अधि, अधि, आधार पर उनको वो अधिकार भी मिलने चाहिए, यानी जितनी जिसकी हिस्सेदारी उतनी उसकी भागीदारी, ये नारा लगाने से वो चूक नहीं रहे हैं। लेकिन इसके ठीक समानांतर एक दूसरी राजनीति के सिरे को भी अभी पकड़ लीजिए। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां किसानों की हालत बद से बदतर होती चली जा रही है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां मजदूरों की न्यूनतम मजदूरी सबसे कम और शायद बिहार के समकक्ष आने की स्थिति में आ गई है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर एजुकेशन और हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे ज्यादा चौपट हो चला है। उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर कोई इंडस्ट्री आपको नहीं मिलेगी, जहां पर आपको इन्वेस्ट करने वाले कॉरपोरेट्स नहीं मिलेंगे।
उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां की सियासत इस देश की लोकसभा का ताना बाना बुनती है। अब आप समझने की कोशिश कीजिए, जब जब बीजेपी के राज का जिक्र होगा कि केंद्र में भी बीजेपी, यूपी में भी बीजेपी, तब तब कोई X Y Z political party जैसे ही उसके सामने आकर खड़ी होगी, उस पॉलिटिकल पार्टी को कैसे जीत मिलेगी, जबकि उसके अपने कंधे पर उसकी अपनी गवर्नेंस, उसके अपने करप्शन, उसके अपने आपराधिक परिस्थितियां या उसके अपने दौर की तमाम स्थितियां वो कंधे पर लाद कर चल रही होगी। शायद इसीलिए पंचायत चुनाव को कहते हैं, इसलिए परखने की जरूरत है। पंचायत चुनाव जनता लड़ रही थी और पंचायत चुनाव में उसने तय किया कि अगर बीजेपी को हराना है तो किसे जिताना यह महत्वपूर्ण नहीं था। लेकिन विधानसभा के चुनाव की परिस्थिति देखकर लगता है कि राजनीतिक दलों ने ठान लिया है कि हम जीतेंगे, और ये जो हम जीतेंगे यह दरअसल मंडल की राजनीति का एक उफान है और शायद वह मुहाना भी है जिसके आगे भारत की राजनीति को रुकना होगा, थमना होगा। यह उत्तर प्रदेश के भीतर का संदेश।